गुद मॉर्निंग आपरेवान वेल्कम टो चैनल करंट अड़्डा ए डेली करंट अफेर शो बेस्ट ओन दे हिंदू एंद अधर डिफरेंट सूर्सेज फ्रेंट्स आज है अठाइस अपरेल और अठाइस अपरेल से जितने भी इंपोर्टेंट कोश्चन होंगे या उनसे रिलेटिड जितने भी फैक्ट्स होंगे वो सब हम डिसकस करेंगे तो सबसे पहले तो हम अपने प्रिवियस क्विज देखेंगे दन उसके बाद आज की जितनी भी इंपोर्टेंट निउस होंगी जिससे आपकी एक ही news दो दो बार revise हो जाएगी और आप फिर उसे लंबे समय तक जो है याद रखोगे तो एक change तो हमने ये किया है then उसके बाद फिर हम static part देखेंगे और फिर उसके बाद हम country of the day ये एक दूसरा change किया है मैंने इसमें हम क्या करेंगे इसमें हम जैसे इसमें daily की हम एक country लेंगे और उससे related जितने भी facts होंगे वो discuss करेंगे then last में हम एक जिसमें हम जीक्ये से कुछ important MCQ आपके साथ discuss करेंगे I hope आप सभी को ये session पसंद आएगा फिर भी आप सभी एक बार इसको देख के मुझे comment box में जरूर बताना कि आप सभी को ये session कैसा लगा तो चलिए अब हम start करते हैं हमारा session कल की previous quiz से तो पहले हम कल की जो quiz थी एक बार उसके answer देख लेते हैं तो हमारा पहला question था Bleach Cup 2020 का विजेता कौन बना है और इसका सही जवाब था option C तो ये एक chest tournament थी ये तो आप सभी को पता ही होगा और इन्होंने जो है Magnus Carlson को जो हराया है चलिए अब next question पर चलते हैं तिरंगा rapid screening vehicle की शुरुआत किस ने की है और इसका सही जवाब था option C केरला चलिए अब next question सही है mobile app की city ने launch की है और इसका सही जवाब था option C पूने तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे आज की important news पर उससे पहले channel पर जो भी नया है वो एक बार channel को प्लीज subscribe कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसे share कीजिए तो चलिए अब हम बढ़ते हैं हमारी पहले न्यूज पर विशो घर में कारियस्थल पर शुरक्षा एव स्वास्थे दिवस कब मनाया जाता है 28 अप्रेल को यानि की world day for safety and health at work कब मनाया जाता है 28 अप्रेल को तो इसे मनाता कौन है इसे मनाता है हमारा international labor organization और इसका उदेश्य क्या है इसका उदेश्य है कारियस्थल पर शुरक्षा और स्वास्थे को बढ़ावा देने के लिए हर साल 28 अप्रेल को यादिवस मनाया जाता है और इसमें जो लोग कारियस्थल पर काम से समद्दी चोट या बिमारी से मर गए है तो इसमें उनको सम्मानित भी किया जाता है तो सीधे तोर पर मैं आप मैं इसमें बता दू कि इसमें क्या करते हैं इसमें जो है जो भी मजदूर है या हमारा कोई labor है उसकी सुरक्षा और स्वास्था को बढ़ावा देने के लिए इस दिन को मनाया जाता है जिनेवा स्वीजरलेंड इसके हैड कोन है गाय राइडर और इसकी स्थापना कब की थी सन 1919 में चलिए अब हम चलते हैं हमारी नेक्स्ट निउस पर मध्यपरदे सरकार ने महिलाओं के लिए जीवन सकती योजना शुरू की है तो इस योजना में क्या किया जाएगा इस योजना के तैद जो है सहरी मशेत्रों की महिलाएं घर पर मास्क बना कर पैसे कमा सकती है और सरकार उन्हें परती मास्क 11 रुपे परदान करेगी तो आप स्क्रीन में भी देख पा रहे होगे कि मध्य परदेश सासन ने अभी जीवन सक्ती योजना लागू की है तो अब बात मध्य परदेश की है तो चलिए यहां से कुछ स्टैटिक पार्ट है उसे भी डिसकस कर लेते है इसकी कैपिटल क्या है भोपाल, यहां के सीम है शिवराद सिंग चोहान गवर्नर है लाल जी टंडन डैम है यहां पे गांधी सागर डैम और यह चंबल नदी पर है इंदरा सागर डैम यह कौन सी नदी पर है? नर्मदा नदी पर है नेशनल पार्क बांधहुगर नेशनल पार्क काना, पेंच, पन्ना और सत्थपुडा नेशनल पार नुकलियर पावर प्लांट है यहां पे चुटका नुकलियर पावर प्लांट थर्मल पावर प्लांट है विंध्यांचल और सिंगरोली लेख है यहां पर भोजता लेख मोती लेख तो मद्य परदे से हमने इतने facts डिसकस किये हैं I hope आपसे भी कोई पसंद आये होंगे चले अब हम चलते हैं हमारे next news पर तो अभी हाली में पाकिस्तान ने anti-ship missile का सफल परिशिक्षन किया है तो अब बात आती है anti-ship missile क्या है यह missile है वह missile है जिनका इस्तमाल जो हम बड़ी नावों और जहाजों के खिलाफ करते हैं तो चलिए यहां से हम कुछ भारतिय anti-ship missile है उनके नाम देख लेते हैं तो निर्भे, भर्मोस और धनूस यह हमारी भारतिय anti-ship missile है तुमारे पाकिस्तान के परधान मंतरी कोन है इमरान खान और राष्टपती कोन है आरिफ अल्वी और पाकिस्तान की राजधाने क्या है इस्लामाबाद चलिए अब हम चलते हैं हमारे next question बर अनुभवी राजनितिग्य वे बिहार, त्रीपुरा और पश्चिम्बंगाल के पूरु राजधान हो गया है आप स्क्रीन में देख पा रहे होंगे ये थे देवानंद कोवर जी इसके साथ साथ अभी हाली में परसिद्ध फोटो जर्नलिस्ट रोनो जोए रोनिक आज भी निधन हो गया है ये एक परसिद्ध स्पोर्ट्स फोटो जर्नलिस्ट थे और इन्होंने ही पतले साल इंगलेंड में हुए आईसीजी वीशेव कब को भी कवर किया था तो चलिए अब हम चलते हैं हमारी नेक्स नियूस पर किंग जोर्ज मेडिकल यूनिवस्टी देश में सबसे पहले प्लाजमा ट्रीटमेंट थेरपी शुरू करेगी तो भी उत्तर परदेश में किंग जोर्ज मेडिकल यूनिवस्टी कोविड नाइटिन के इलाज के लिए प्लाजमा थेरपी शुरू करने वाला पहला सरकारी हस्पताल बन गया है तो यहां से एक चीज याद रखना कि जो किंग जोर्ज मेडिकल यूनिवस्टी है यह पहला सरकारी हस्पताल बना है प्लाजमा थेरपी शुरू करने वाला लेकिन इससे पहले जो है सरदार वुल्ला भाई पटेल हस्पताल में भी प्लाजमा थेरपी शुरू की जा चुकी है लेकिन वो एक प्राइवेट हस्पिटल है तो अब बात आती है कि ये प्लाजमा थेरेपी क्या है इसमें जो है क्या करते हैं जो भी मरीज कोरोना वाइरस से संकरमित था और वो है ठीक हो चुका है तो उसके बलड में जो है कोरोना वाइरस से लड़ने के लिए एंटी बोडी का निर्मान हो जाता है तो फिर डोक्टर क्या करते हैं उसके बलड का एक सेंपल लेते हैं और उससे एक सेरम का निर्मान करते हैं और वो सेरम फिर किसी भी करोना वाइरस संकरमित के इंजेक्ट कर दिया जाता है और इसमें फिर माना गया है कि इससे जो है इंसान ठीक हो सकता है तो friends में आपको बता दो कि अभी हम सारी news देख रहे हैं, आज की जितनी भी news हैं और उनके facts हैं, वो discuss कर रहे हैं, अब हम कल क्या करेंगे, इनसे जितने भी important MCQ बनेंगे, वो हम कल discuss करेंगे, और कल की जितनी news होंगी, वो भी साथ में discuss करेंगे, जिससे आपकी दो दो बार revision भ सन्यास ले लिया, तो आप स्क्रीन में देख पा रहे होंगे सनामीर को, इन्होंने ही अभी अंतराष्टिय क्रिकेट से सन्यास ले लिया हैं, ये जो है वंडे में 100 विकेट लेने वाली और 1000 रन बनाने वाली 9 महिलाओं क्रिकेटरों में शुमार हैं, चलिए अब हम चलते ह हमारे नेक्स नियूस पर, भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा सिन्या खर्च करने वाला देश बन गया है, जी हां दोस्तों, भारत जो है सिन्या उपकरणों को खरीदने में दुनिया का तीसरा सबसे ज़्यादा खर्च करने वाला देश बन गया है, तो अभी हाली में स्टोक होम इंटरनेशनल पीस रिचर्च इंस्टिटूट इसकी रिपोर्ट आई है तो इसने क्या का है कि 2019 में भारत, अमेरिका और चीन के बाद दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा सेन्या खर्च करने वाला देज बन गया है और भारत के दुआरा 2019 में जो है कैतर पॉइंट एक बिलियन रूपिय सेन्या खर्च पर किये गए है तो चलिए अब यहां से हम टोफ फाइब कंट्रीज देख लेते हैं इस लिस्ट में तो सबसे ज़्यादा खर्च किया है यूएस ने उसके बाद चाइना फिर इंडिया फिर रशिया और पांच में नमबर पर है साउधिय अरेबिया चलिए अब हम देखते हैं हमारी नेक्स्ट न्यूस केरल में कोविड 19 रोगियों की सेवा के लिए करमी बोट नाम का एक रोबोट तयार किया है तो अब स्क्रीन में देख पा रहे होंगे इसी रोबोट को केरला में कोविड 19 रोगियों की सेवा के लिए तैनाद किया गया है तो केरला के अनारकुलन में स्थित, सरकारी हस्पतार ने COVID-19 मरीजों की सेवा के लिए करमी बोट नामक रोबोट तेनाद किया है तो सिंपल यह है कि यह जो है आईसोलेशन वार्ड में जितने भी मरीज हैं उनकी साहता के लिए जैसे कुछ दवाई वगरा देना या कुछ खाने का देना उसके लिए इसका इस्तमाल किया जाएगा और इस रोबोट को जो है एसाई मो रोबोटिक्स द्वारा विक्सित किया गया है और यह रोबोट 25 किलोग्राम तक का वजन एक मीटर पर सेकंड की स्पीड से ले जाने में सक्षम है अगर आप सभी को यह समझ में आ रहा होगा अगर आप सभी कोई अच्छा लग रहा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज्यादा से ज्यादा इसे शेर कीजिए तो चलिए अब हम चलते हैं हमारी नेक्स न्यूस पर असम सरकार ने दवाओं की होम डिलिवरी देने के लिए धनवंतरी योजना शुरू की है और इसमें सबसे में चीज क्या है अगर दवाईयों की कीमत 200 रुपीय से कम होगी तो मरीजों से उसका कोई भी सुल्क नहीं लिया जाएगा लेकिन अगर इससे ज्यादा होगी तो फिर उन्हें पैसो का भुगतान करना होगा तो भी धनवंतरी योजना किस ने स्टार्ट की है असम सरकार ने तो चलिए अब हम चलते हैं हमारी नेक्स न्यूस पर केरल के IIATM ने इसने COVID-19 अनुसंधान के लिए एक विलोकना सर्च इंजन विक्सित किया है तो इस सर्च इंजन का क्या फायदा है इसके जरिये जो है उप्योकरता कीवर्ड्स आधारित अपने परशनों के जवाब प्राप्त कर सकेगा मतलब इसमें पूरा डाटा लिखने की जरूत नहीं है आप सिर्फ कुछ कीवर्ड्स होंगे इंपोर्टेंट उनके जरिये है आप जो भी इन्फोर्मेशन चाहिए वो आप प्राप्त कर सकते हैं और ज़्यादा तर जो है इसमें विज्यानिक अध्यन से संबंदित सामगरी को समझने और खोजने के लिए से स्पेशली त्यार किया गया है तो अब इसे त्यार किया है केरल आया एटिम ने तो इसकी स्थाबना कब हुई थी सन 2000 में और इसके डिरेक्टर को ने साजी गोपिनाथ तो फ्रेंड्स आज की जितनी भी इंपोर्टेंट न्यूस थी वो सभी हमने डिसकस कर लिया है अब इनसे रिलेटिड जितने भी MCQ होंगे वो हम कल के सेशन में जो है डिसकस करेंगे साथ की साथ इनसे रिलेटिड जितने भी फैक्ट्स होंगे उन्हें भी हम कल देखेंगे तो चलिए अब हम चलते हैं हमारे static पार्ट पर और आज हमने इसमें लिया है महारतन कमपनी तो सबसे पहले देखते हैं कि यह महारतन कमपनी क्या है यह जो है सारजनिक शेत्तर के उपकरम को महारतन का दरजा दिया गया है तो अब यह सारजनिक शेत्तर के उपकरम क्या है ऐसे उपकरम जिसमें सरकार की हिस्सेदारी 50% या उससे अधिक हो मलब जिसमें गोवर्मेंट के शेर 50% या उससे अधिक हो तो उनको हम सारजनिक शेत्तर के उपकरम का दरजा देते हैं तो पहले जो अबारत में कुल आठ महारतन कमपनिया दी पर अब जो है दो और नई कमपनिया जुड़ गई हैं तो वो दो कौन सी नई जुड़ी हैं हिंदूस्तान पेट्रोलियम कोर्पुरेशन लिमिटेड और दूसरी है पावर ग्रिड कोर्पुरेशन ओफ इंडिया तो चलिए अब देखते हैं मारतन का दर्जा पाने के लिए क्या-क्या मानदंड हैं जिन्हें उन्हें पूरा करना होता है तो सबसे पहले तो वो एक नवरतन का दर्जा पर आप तो नाचीए उस कमपनिय को उसके बाद पिछले तीन वर्सों की अवधि में उसका सालाना जो व दिक का होना चाइए बदलब लगातार तीन वर्सों से उसका वसक वर्सिक शुद्दलाब 5.000 करोड से ज्यादा होना चाहिए। और इतना ही नहीं पिछले तीन वर्सों की अवधी में ही वर्षिक नीवल मुले यानि कि उसका नेट ग्रोथ वो भी जो है 15,000 करोड से ज़्यादा का होना चाहिए तो अगर ये सब मान धंड वो पूरी करती है तो उसे हम महारतन कंपनी का दर्जा देते हैं तो चलिए एक बार जितनी भी हमारी महारतन कंपनी आएं दस उनके नाम एक बार डिसकस कर लेते हैं तो सबसे पहले है भारत हैवी इलेक्ट्रोनिक्स लिमिटेड, दूसरी है भारत पेट्रोलियम कोर्पोरेशन लिमिटेड, तीसरी है हमारी कोल इंडिया लिमिटेड, चोथी हमारी गेल इंडिया लिमिटेड, पाचवी है हिंदुस्तान पेट्रोलियम कोर्पोरेशन लिमिट चटी है Indian Oil Corporation of India साथ मी है राष्टियताप विध्यूत निगम लिमिटेड जिसे हम NTP से भी बोलते हैं आठ मी है Oil and Natural Gas Corporation Limited नो मी है Steel Authority of India और दस मी है हमारी Power Grid Corporation of India तो आई होप आप सभी को यह static पार्ट जो पसंद आया होगा तो ऐसे ही हम daily static part कुछ न कुछ ऐसे discuss करेंगे deeply जिससे आपको exam में help मिलेगी और इस session की खास बात यह है कि इसमें जो हम current affairs के साथ साथ static part और बहुत सारे facts जो हैं वो सभी आपके clear हो जाते हैं तो चलिए अब हम चलते हैं हमारे next part पर इसमें हम country of the day देखेंगे मतलब इसमें daily एक country हम उसको discuss करेंगे तो आज हमने एशिया से जो है जापान को लिया है तो सबसे पहले हम इसे discuss करेंगे तो सबसे पहले देखते हैं कि यह map में कहा है तो जापान जो है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यह एशिया की सबसे पूरो में स्थी थे और यह जो है Pacific Ocean में स्थी थे चलिए अब जापान से कुछ facts देखते हैं जापान जो है कई दूवीपों से बना देश है और इसमें जो है लगबग 6852 दूवीप है ज़्यादा तर इसमें दूवीप सारे छोटे-छोटे से है लेकिन जापान जो है मुखे रूप से चार बड़े दूवीपों का देश है और यह चार दूवीप कों से है होकाईडो, होन्सू, सीकोकू और क्यूशू यह चार बड़े दूवीप है, इनसे ही जो है जापान ज़्यादातर बना हुआ है तो सबसे पहले देखने है जापान की कैपिटल का है, टोक्यो और यह जो है होन्सू दूवीप पर स्थीत है यहाँ के प्राइम निस्टर है सिंजो आबे, करंसी है यहाँ की येन और यहाँ का नैशनल गेम कौन सा है, सूमो रैसलिंग सूमो रैसलिंग में जो है जालातर बच्चे कन्फ्यूज हो जाते हैं कि यह जापान की है यह चाइना का नैशनल गेम है तो सूमो रैसलिंग जो है जापान का नेशनल गेम है चलिए अब जापान से कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट से उन्हें डिस्कस करते हैं तो जापान में एक परंपरा है जो यूग के साथ जुड़ी होई है और जो यहाँ पे अभी नया यूग शुरू हुआ है उसका नाम क्या है रीवा तो ये यूग क्या है इसमें क्या होता है जब जापान के राजा अपनी गद्धी छोड़ते हैं तो उनके गद्धी छोड़ने के साथ ही उस यूग का भी अन्थ हो जाता है तो अब यहां के नए राजा कौन बने है नारी ही तो और उनके साथ ही यहां पे रीवा युक की शुरुआत हुई है तो जैसा आप सभी को पता है होगा कि जापान में जो है दो बार परमानू हमले हुए है सबसे पहला हमला हुआ था हीरो सिमा और यह कब हुआ था 6 अगस्त 1945 को और उस एटम बम का क्या नाम था लीटल बोई क्योंकि इनके नाम से ज़्यादा तर कोश्चन पूछ लिए जाते हैं दूसरा हमला हुआ था नाका साकी में और यह कब हुआ था 9 अगस्त 1945 को और दूसरे बम का क्या नाम था फैट मैन तो जापान अभी न्यूज में भी है क्योंकि इसने अभी 7 अपरेल को पूरे देश में एमर्जन्सी लागू कर दी गई है और जापान जो है पूरे संसार में तीसरी सबसे बड़ी अर्थविवस्ता है इसके साथ-साथ अभी जापान का पासपोर्ट है जो वह सबसे सक्तिशाली पासपोर्ट माना गया है जिसमें जो हम 155 देशों में बिना वीजा के ही गूम सकते हैं इसके साथ-साथ अभी 2020 में अलोंपिक होने थे वह भी जापान में 2021 के लिए स्थखित कर दिये गए है और साथ-साथ यहां से कुछ important point है जिनसे question पूछा जाता है एक तो जापान की संसद का नाम क्या है? डायेट और जापान का पुराना नाम क्या है? निपन I hope जापान से जो है जितने भी facts थे वो ज्यादा तर हमारे clear हो गए होगे और आप सभी को जो यह नया pattern है यह साथ पसंद आया होगा चलिए अब हम चलते हैं हमारी जिक्के quiz पर और इसका answer जो है आपने comment box में जरूर देना है तो एक question आपके लिए सोतंतर भारत में मुद्रा का अव मुलिन पर्थम बार किस वर्ष हुआ था और इसके option है 1949, 1966, 1975 या 1978 तो इस question के जवाब जो है आप comment box में हमें जरूर बताना तो friends आज का session यह समाप करते हैं तो जो भी इस channel पे पहली बार visit कर रहा है वो एक बार channel को please subscribe कीजिए और ज्यादा से ज्यादा इसे अपने friends और study related groups में share कीजिए जिससे कि हमें भी साथ की साथ motivation मिलता रहे पहले तो जो भी मैंने ये changes किये हैं इनके बारे में आप comment करके जरूर बताना कि ये changes कैसे हैं आपको अच्छे लगे हूं या बुरे लगे हूं comment box में जरूर बताना तो चलिए smart करते हैं आथ का session ये ही और आप जो हमें instagram पर भी follow कर सकते हैं Thank you